नमस्कार किसान साथियों किसान साथियों आज की वीडियो में हम बात करेंगे जैविक कीटनाशक, फंगिसाइड और ग्रोथ प्रमोटर के बारे में। एक ही फार्मूले से आप अपनी फसलों में इन सारी चीज़ों को ख़त्म कर सकते हैं। यदि आपकी फसल में इंसेक्ट का अटैक है, यदि फंगस का अटैक है, यदि ग्रोथ नहीं हो रही है, फूलों की सेटिंग नहीं हो रही है, फल अच्छे से नहीं बन रहे हैं, यह सारी समस्या का हल आपको आज के इस वीडियो में मिलने वाला है। तो आप वीडियो में अंत तक बने रहें, वीडियो को पूरा देखें और चैनल पर नए हो और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो भैया चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लो, घंटी वाले आइकन को जरूर दबा दो, जिससे कि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और आप उसका लाभ ले सकें। मैं हूं nikhil_rajak, स्वागत करता हूं आपका आपके पसंदीदा यूट्यूब चैनल khet kisan aur gaon में। किसान साथियों, आज की वीडियो में हम बात कर रहे हैं छाछ का प्रयोग हम खेती में कैसे कर सकते हैं, छाछ से हम कौन सा फार्मूला बना सकते हैं। कई किसान भाई छाछ को मट्ठा बोलते हैं, मही बोलते हैं, कई जगह इसको लस्सी भी बोला जाता है। तो इसका प्रयोग हमें खेती में कैसे करना चाहिए, कौन सा फार्मूला बनाना चाहिए और कौन सी फसल में हमें कब प्रयोग करना चाहिए। तो किसान साथियों, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि छाछ में होता क्या है। किसान साथियों, देसी गाय के छाछ में यदि हम रासायनिक घटक की बात करें तो इसमें कैल्शियम होता है, पोटेशियम होता है और फास्फोरस होता है और कुछ मात्रा में नाइट्रोजन होता है। मुख्य पोषक तत्वों के साथ साथ इसमें सूक्ष्म पोषक तत्व भी होते हैं, लैक्टोज होते हैं। तो किसान साथियों, हम बात करते हैं कि छाछ से हमें कौन सा फार्मूला बनाना चाहिए। तो जो फार्मूला हम आपको बताने वाले हैं वो tcbt कृषि तकनीक का विशेष फार्मूला है, जिसे सडरस कहा जाता है। गुरुजी श्री tarachand belji जी ने इसको ईजाद किया है और इसका प्रयोग हम अपनी खेती में करते हैं तो हमें कई तरह के बेनिफिट देखने को मिलते हैं। अब बात करते हैं कि सडरस को हम कैसे बनाएं। तो देसी गाय के ताज़े छाछ को आप दस लीटर लें और सौ ग्राम उसमें आप आंवला पाउडर डालें। आंवला पाउडर डालने के बाद में आप उसको दो से पाँच घंटे तक रखें। यदि आपके पास यदि आंवला पाउडर नहीं है, कच्चे आंवले हैं, तो आप कच्चे आंवले भी एक के जी ले सकते हैं। कच्चे आंवले को आप डाल दें और पाँच घंटे रखें, उसके बाद में आप अपने खेतों में इसका प्रयोग कर सकते हैं। तो किसान साथियों, बात करते हैं कि सडरस में क्या होता है। तो किसान साथियों, सडरस में छह रस होते हैं, जैसा कि प्रकृति में छह रस हैं और इन्हीं छह रसों की पूर्ति के लिए गुरुजी ने जो फार्मूला दिया है कि हम फसलों में अपने शरीर में कैसे छह रसों की पूर्ति कर सकते हैं। सडरस में छह रस होते हैं, कटु, तिक्त, कसाय, खट्टा, मीठा, नमक। ये छह रसों की पूर्ति जब फसलों को होती है तो पौधों में अलग एनर्जी आ जाती है। और बात करते हैं कि सडरस का प्रयोग हमें ज़मीन के माध्यम से करना चाहिए कि स्प्रे में करना चाहिए और कितनी मात्रा में करना चाहिए। तो किसान साथियों, सडरस का प्रयोग आप ज़मीन से भी कर सकते हैं, स्प्रे से भी कर सकते हैं।
आपकी फसल छोटी हो तब भी कर सकते हैं, बड़ी फसल में भी कर सकते हैं। यदि हम मात्रा की बात करें तो दस लीटर प्रति एकड़ आप ज़मीन से देते हैं एक बार में, तो आप बिल्कुल दे सकते हैं, इसके कोई साइड इफेक्ट नहीं है। और स्प्रे की बात करें, यदि आप फसल पे डायरेक्टली स्प्रे करना चाहते हैं तो आप इसका छः लीटर का स्प्रे यदि दो सौ लीटर पानी में डालकर एक एकड़ में स्प्रे करते हैं तो आपकी फसल में यदि कोई भी इंसेक्ट का अटैक हुआ हो तो हल्का फुल्का यदि इंसेक्ट का अटैक है, कोई भी इंसेक्ट का शुरुआती में अटैक हुआ है तो वो भी कंट्रोल होता है। यदि कोई भी फंगस का अटैक हो रहा है तो उसको भी यह नियंत्रण करता है और पौधे में ग्रोथ प्रमोटर का काम भी करता है, पौधे की ग्रोथ को बढ़ाता है, फल फूल में वृद्धि करता है, ड्रॉपिंग को रोकता है, फल ड्रॉपिंग को रोकता है, फूल ड्रॉपिंग को रोकता है और फल की जो साइज है, जो शाइनिंग है, जो चमक है, उसको बढ़ा देता है, जिससे कि मंडी में हमें मार्केट रेट अच्छे मिल जाते हैं और हमें अतिरिक्त लाभ प्राप्त होता है। और इसके टेस्ट की बात करें, यदि आप एक जगह पर सडरस का प्रयोग करते हैं, एक जगह पर नहीं करते हैं और दोनों के टेस्ट में कंपेयर करेंगे तो सडरस से प्रयोग किए गई जगह का जो अनाज होगा, जो फूड होगा, उसका जो टेस्ट होगा वो हाई होगा और जहाँ पे आपने सडरस नहीं डाला है उसका टेस्ट अलग होगा। तो यह टेस्ट को भी बढ़ाता है और चमक को बढ़ा देता है। तो कई तरीके से सडरस के प्रयोग हैं। यह खेत की मिट्टी को मुलायम करने में काफ़ी ज़्यादा भूमिका निभाता है, तो हमें इसका प्रयोग करना चाहिए। खेत की मिट्टी की जो सुगंध गायब हो गई है उसको वापस लाने में इसका बहुत बड़ा योगदान है। सुगंधिम पुष्टि वर्धनम के नियम को देखते हुए यह फार्मूला बनाया है, तो आप सभी इस फार्मूले का प्रयोग कर सकते हैं। यदि हम बात करें इस फार्मूले को हमें अपनी फसल में कब कब देना चाहिए, तो किसान साथियों इस फार्मूले को आप हर दस से पंद्रह दिन में यदि एक बार ज़मीन के माध्यम से और एक बार स्प्रे के माध्यम से अपनी फसलों में देते हैं तो निश्चित ही आपको अच्छे परिणाम देखने को मिलेंगे। और आपका जो ग्रोथ प्रमोटरों का जो खर्चा आ रहा है और जिससे कि हमारी खेत की मिट्टी दूषित हो रही है, ख़राब हो रही है और बंजर हो रही है और ये समस्याएं बढ़ती जा रही हैं, लागत बढ़ती जा रही है, उत्पादन निरंतर घटता जा रहा है, यदि हम उसको देखें और इस फार्मूले का, फ्री के फार्मूले का यदि हम अपने खेतों में प्रयोग करेंगे तो हमारी लागत भी कम होगी, उत्पादन भी अच्छा आएगा, हमारी खेत की मिट्टी भी स्वस्थ होगी और जो फसल हमें प्राप्त होगी, जो अनाज हमें प्राप्त होगा उसकी क्वालिटी भी बेहतर होगी, जिससे हम खाकर अपने स्वास्थ्य को भी बढ़ा सकते हैं। और किसान साथियों इसका प्रयोग आप सभी तरह की फसलों में कर सकते हैं, जैसे कि गेहूं है, चना है, धान है, मक्का है, बाजरा है, गन्ना है, या फिर वेजिटेबल्स फसलें हैं, बैगन है, टमाटर है, कद्दू है, लौकी है, खीरा है, मिर्च है, शिमला मिर्च है, और बागवानी फसलों में भी आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। जैसे आप बागवानी करते हो, नींबू की खेती करते हो, किन्नू की खेती करते हो, केले की खेती करते हो, सभी तरह की फसलों में हमें इसका प्रयोग करना है। तो किसान साथियों, यदि वीडियो में दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी हो और वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, comment करें और चैनल पर नए हो और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो प्लीज़ भैया चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। खेती से संबंधित सभी तरह की जानकारी आपको इस यूट्यूब चैनल पर मिलती रहती है। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। धन्यवाद।